Hello students, good morning बेटा, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल skosalia education में। और बेटा आज हम कर रहे हैं हमारी पांचवी क्लास की इंग्लिश का fourteenth lesson hot air balloon. बेटा दो वीडियो में हम इसका कुछ पार्ट कर चुके हैं और आज कर रहे हैं इसका आगे का पार्ट। तो यहाँ पे हमारे पास है आंसर दे रखे हैं और उनके क्वेश्चन तुम्हें बनाने हैं। देखो, read the answer given below, नीचे आंसर दे रखे हैं, उनके तुम्हें क्वेश्चन बनाने हैं। तो यहाँ पे जो अंडरलाइन वर्ड कर रखा है उस पे फोकस करना है कि ये उत्तर है हमारा, तो इसके ये उत्तर किस क्वेश्चन का आ सकता है। तो पहले हमारे पास देखो, Rani bought a new bicycle yesterday, नई साइकिल लाई है। तो फोकस इस पे है कि भाई नई साइकिल है, जवाब रहा है हमारा। तो इसका प्रश्न क्या होगा, what did Rani buy yesterday, कि रानी ने क्या खरीदा। अब तुम ये कहोगे कि यहाँ डिड लगा दिया, यहाँ पे बोट लगा रखा है, यहाँ बाई लिख दिया। तो बेटा जब क्वेश्चन बनाते हैं तो क्वेश्चन में डब्ल्यू एच के साथ भी हेल्पिंग वर्ब लगेगी, और हेल्पिंग वर्ब जब डिड हो गई तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यहाँ पे आ गई है बाई। और ये हमारा आंसर जो था ये सिर्फ सिंपल सेंटेंस है ना, अफर्मेटिव ना तो नेगेटिव है और नहीं ये क्वेश्चन मार्क है, इसलिए यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब नहीं आएगी, यहाँ पे सिर्फ वर्ब की सेकंड फॉर्म ही आ जाएगी। ठीक है बेटा, अब आगे हमारे पास इसका हमें लिखना, बेटा मैंने लिख लिए हैं क्योंकि इसमें ज्यादा समय लगता है, तो आप पहले क्वेश्चन इसका आंसर पढ़ लेते हैं। Miss Sunita teaches us English, तो नाम लिखा है यहाँ पे किसका, तो क्या लिखेंगे, who teaches you English, तुम्हें इंग्लिश कौन पढ़ाता है, तो उसी का उत्तर दे सकेंगे ना हम। Miss Sunita teaches us English. Who, who means कौन, यानी कि किसी का नाम। ठीक है, आगे है my uncle came to India last month. Last month मतलब तुम्हारे अंकल कब आए ये पूछा गया होगा ना, तभी तो उत्तर दिया कि मेरा अंकल इंडिया पिछले महीने आए थे। तो यहाँ इसका आंसर कब, कब का क्या, कौन सा मतलब किस शब्द का, किस वर्ड का मीनिंग कब होता है, व्हेन। तो यहाँ आएगा when did your uncle come to India. आगे है she is my friend Leena, वह मेरी मित्र लीना है। तो क्या क्वेश्चन होगा, वह, तो ये हो जाएगा हु इज सी. पूछा है कि ये कौन है, तो उसने जवाब दिया है she is my friend Leena. आगे है grandmother is telling a story. तो बेटा इसमें टेलिंग ए स्टोरी पे अंडरलाइन कर रखा है ना, तो क्या सुनाई, एक स्टोरी सुनाई, तो इसका क्वेश्चन क्या बनेगा, what is grandmother telling. Grandmother क्या टेल कर रही है, क्या आप सुना रही है। तो यहाँ आ गया grandmother is telling a story. अगर हमारे पास ग्रैंड मदर पे अंडरलाइन कर रखा होता और आगे नहीं होता तो आ जाता who is telling a story. ठीक है, आगे है वेर आर दे, वे कहाँ हैं। वेयर मीन्स कहाँ, तो यहाँ पे जगह का नाम है, ये क्वेश्चन मैंने बना रखा है और उसका answer they are in football ground, क्योंकि यहाँ पे फुटबॉल ग्राउंड जगह का नाम बता रखा है आंसर में, इसलिए हमने क्वेश्चन शुरू करा वेयर से। ठीक है, वेयर आर दे. ठीक है बेटा। I am doing my homework, मेरा होमवर्क कर रहा हूं, तो मतलब क्या कर रहा हूं क्वेश्चन होगा ना, क्या कर रहे हो, तो इसका हो गया what are you doing. We ate rajma rice yesterday, तो इसमें क्या बताना है, कल तुमने क्या खाया था, और क्या की इंग्लिश व्हाट, तो व्हाट से शुरू होगा, तो यहां जाएगा what did you eat yesterday, तुमने कल क्या खाया था। इसी तरह के तुम और भी बेटा क्वेश्चन यहाँ पे बना सकते हो, आंसर्स अगर दिए हुए हों तो। आगे हमारे पास है बेटा, यहाँ पे है एंड, बट, और, ये क्या होते हैं, इनको हम बोलते हैं कंजंक्शन या लिंकिंग वर्ड। इनको क्या कहते हैं, कंजंक्शन या लिंकिंग वर्ड। तो ये एक दो जो पैराग्राफ, दो सेंटेंस हैं या दो फ्रेज हैं, उनको जोड़ के एक सेंटेंस बनाता है, उस वर्ड को हम बोलते हैं कंजंक्शन या लिंकिंग वर्ड। तो जैसे air is fresh and cool, तो ये देखना है कि एंड कहाँ आएगा, बट कहाँ आएगा और कहाँ आएगा। एंड मीन्स और, बट मीन्स परंतु, और ओ आर और, और मीन्स या, मतलब दो में या तो ये या ये इसमें। और बट कब आएगा, बट आएगा कि दो अलग अलग चीजें हों, एक मान ले किसी की क्वालिटी है, एक नेगेटिव है और एक पॉजिटिव है, तो वहां पे बट आएगा। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं, my friends, my friend is poor but intelligent. तो पुअर गरीब अपोजिट हो गई ना ये दोनों, उसकी क्वालिफिकेशन तो है, इंटेलिजेंट होशियार है, गरीब भले ही हो परंतु होशियार है, इसलिए यहाँ पे बट आया। और जब दोनों एक जैसी क्वालिटीज हों तो वहां पे एंड आ जाता है। जैसे आगे हम देखते हैं follow the traffic rule. Traffic के जो नियम हैं, यातायात के नियम, उनका पालन करो और you will be fined, नहीं तो या फिर दंड भर दो, है ना भाई, या तो नियम का पालन कर लो या जुर्माना लगेगा, ठीक है। You और your brother has stolen my pen. एक पेन है तो दोनों तो तुम चुरा नहीं सकते, तो कह रहा है या तो तुमने या तुम्हारे भाई ने मेरा पेन चुराया है। तो यहाँ ओ आर और आ गया, ठीक है बेटा। Balloons are red and yellow, दोनों एक जैसी क्वालिटी है ना, लाल और पीला, है ना, तो उसमें एंड आया, यहाँ बट नहीं आया। Elevators move up and down, ऊपर नीचे। तो यहाँ पे एलिवेटर क्या होता है बेटा, ये मॉल वगैरह में तुमने देखे होंगे ना, चलती हुई जो सीढ़ियां होती है अपने आप चलती रहती हैं, उनको बोलते हैं। तो यहाँ पे ऊपर और नीचे, एक बार ऊपर जाती है दूसरी नीचे आती है, ऐसे ही होता है ना। तो यहाँ ऊपर नीचे जा रही हैं। I want to buy some toy, I have no money, मैं कुछ टॉय खरीदना चाहता हूँ, है ना। I have no money, मेरे पास धन नहीं है, पैसे नहीं है। जब पैसे नहीं है तो टॉय कहाँ से खरीदेंगे, तो दोनों अलग अलग क्वालिटी हो गई ना बेटा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे बट, मैं टॉय तो खरीदना चाहता हूं परंतु पैसे नहीं हैं। He is rich but miser, अमीर है परंतु कंजूस है। माइजर मीन्स गरीब। तो दो अलग अलग क्वालिटी होगी ना। अमीर है it means उसके पास बहुत पैसे हैं, परंतु फिर भी कंजूस है, खर्च नहीं करता। पैसे हैं तो खर्च करना चाहिए और नहीं कर रहा इसलिए कंजूस है। तो ये दो अलग अलग क्वालिटी होगी, यहाँ पे आ गया बट, ठीक है बेटा। अब आगे क्या है, एक पैराग्राफ दे रखा है, उसमें से नाउन और ये वर्ब तुम्हें अलग अलग करनी है। तो नाउन क्या होता है, नाउन या नेमिंग वर्ड, किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को हम संज्ञा कहते हैं और संज्ञा को इंग्लिश में नाउन कहते हैं, है ना। और वर्ब हिंदी में इसको क्रिया कहते हैं। और वर्ब मीन्स क्रिया, यानी कि किसी के काम का, कोई काम करने का पता चलता है कि क्या काम हो रहा है, उसको हम वर्ब कहते हैं। तो यहाँ देखते हैं वर्ब कौन सी है और नाउन कौन सा है, ये पैराग्राफ पढ़ते हैं। माई ग्रैंड मदर, ये क्या है, नाउन है। And I great friends, every morning he got up at six A M. Friend भी यहाँ पे नाउन है, पहले इस पे ना लगा लेना चाहिए तुम निशान, नाउन है वहां पे एन लिख लेना और वर्ब है उस पे क्या लिखेंगे, वी लिख देना। गोट अप, उठती हैं, तो क्या है ये? वर्ब है ना, ये वर्ब है और ये हमारा नाउन है, एन लिख दिया मैंने। Friends, she had her bath and went, went क्या हो गया? Verb, go went gone. In the temple situated, यहाँ सिचुएटेड ये भी वर्ब है, स्थित। इन आवर स्ट्रीट, तो स्ट्रीट क्या है? नाउन है। और टेम्पल क्या है? ये भी नाउन है बेटा। Her prayer, she came back home, home क्या है? ये भी नाउन है ना, और केम वर्ब है, ये वर्ब है और ये नाउन है। सी फेड, फेड ये वर्ब की फॉर्म में है, सेकंड फॉर्म है, फीड फेड फेड, तो ये भी वर्ब है बेटा। स्पैरोज ये क्या है? नाउन, चिड़िया। Top floor of our house, अब हाउस नाउन है और यहाँ पे ये फ्लोर भी नाउन, नाउन है, ठीक है। स्पैरोज गैदर्ड, इकट्ठी होना, स्पैरो चिड़िया है, नाउन, नाउन है ना ये भी। और एक नाउन जब दो तीन बार आता है तो उसको एक ही बार लिखना है, दो तीन बार नहीं लिखना है। लार्ज नंबर एवरी डे, तो ये जिन जिन पे मैंने एन लिखा है वो तो नाउन की तरफ लिख देंगे, और जिन पे वी लिखा है यानी कि वर्ब है उसको इधर वर्ब की तरफ लिख देंगे। ठीक है बेटा, समझ गए। अब आगे ये कह रहा है कि ये जो पिक्चर्स दे रखी हैं और कुछ वर्ड्स दे रखे हैं उनके बारे में पिक्चर्स में, तो ये जो एडवेंचर एक्टिविटी है और इन एक्टिविटीज के बारे में कुछ तुम्हें दो तीन सेंटेंस बना के लिखना है। इन वर्ड्स को तुम यूज कर सकते हो। सबसे पहले स्कीइंग, इसमें क्या क्या यूज कर सकते हो? Ski, ski board, worn on feet, ski poles in hand, helmet, snow boot, slopes of snow covered mountains, ये वाली चीजें हम इसमें यूज कर सकते हैं और उससे हमें दो तीन लाइनें सेंटेंसेस बनाने हैं। तो ski is done on snow covered mountains, ठीक है। तो स्की कहाँ की जाती है? बर्फ से ढके हुए माउंटेन्स पे। Ski, ski board, ski poles in hands and snow board helmets are also used in skiing. तो स्कीइंग में क्या क्या यूज होता है ये बता रहा है। स्कीज होता है, स्की बोर्ड होता है, स्की पोल्स, ये जो डंडियां होती है स्की पोल्स होते हैं जिसके ऊपर ये लक, ये बना हुआ है ना, ये फट्टा सा दिख रहा है, ये स्की बोर्ड है ना। एंड स्नो बूट जो बर्फ में पहने जाते हैं वो बूट वगैरह यहाँ पे पहने जाते हैं। Ski boards are moved with the help of ski poles. In poles की सहायता, इसमें ये रख रख के आगे जब बढ़ते हैं तो उसकी सहायता से पोल्स आगे, पोल्स की सहायता से ये स्की बोर्ड से आगे फिसलता है। अब अगला है हमारे पास, देखो ये पिक्चर किस चीज की है, रिवर राफ्टिंग। तो यहाँ पे रिवर राफ्टिंग में क्या क्या यूज कर सकते हैं, चोपी वाटर रिवर यानी कि लहरें, पानी, नदी का पानी जिसमें लहरें उठती हों, पैडल्स, पतवार वगैरह नाव में होते हैं ना, ओरा, चप्पू, लाइफ जैकेट, इन्फ्लेटेबल राफ्ट और ये कैन कैरी सिक्स पीपल। तो ये चीजें इसमें यूज करनी है हमें और फिर इसके सेंटेंस बनाने हैं। देखते हैं, river rafting is done in choppy water river, की चोपी वाटर रिवर्स जो होती हैं उनमें राफ्टिंग की जाती है। लहरों वाला जहाँ पानी होता है, तेज गति का पानी होता है, वहां पे राफ्टिंग करते हैं। Paddles, oars and life jackets are used by player. जो प्लेयर होते हैं वो पैडल्स, ओर्स यानी कि पतवार, चप्पू और जीवन रक्षक जो जैकेट होती है वो पहनते हैं। देखो अलग से पहन रखी है ना ये मोटी सी, हाँ। They sit in a raft, एक राफ्ट में बैठते हैं। A raft can carry six people, और एक राफ्ट में केवल छह लोग ही एक बार में जा सकते हैं। माउंटेनियर्स कि माउंटेनियर्स, माउंटेनियरिंग क्या होती है? High mountain, steep rock, helmet, backpacks, ropes, waterproof tent, pulleys, compass, winter windcheater, special snow clothes and boots, ice axes etcetera. मतलब इसी तरह की और भी चीजें हम इसमें यूज करते हैं। तो इनको यूज करते हुए हम यहाँ पे लिखेंगे ये माउंटेनियरिंग। माउंटेनियरिंग के पर्वतारोहण के पहाड़ों पे चढ़ना। It is an activity of climbing on high mountains and steep rocks. सीधी खड़ी चट्टानों पे और पहाड़ों पे चढ़ने को हम माउंटेनियरिंग कहते हैं। द माउंटेनियर्स यानी कि पर्वतारोही, जो पर्वतों पे चढ़ते हैं वे लोग यूज, यूज करते हैं क्या क्या, हेलमेट करते हैं, बैकपैक्स यानी कि जो पीछे इनके पीठ पे जो लदा हुआ होता है ना पिट्ठू, उसको बोलते हैं, रोप्स रस्सी, वाटरप्रूफ टेंट, वाटर बीच में बारिश आ जाए तो उसको अपना तान के बैठ जाएंगे ना, कंपास यानी कि कंपास वो होता है पैमाना जिससे कि ये पता चलता है कि कौन सी दिशा में हम जा रहे हैं, विंड चीटर हवा को रोकने वाला कोट आदि चीजें यहाँ पे हम यूज करते हैं। इट इज हाईली डेंजरस, बहुत खतरनाक परंतु रोमांचक एक्टिविटी होती है। तो अब आगे हम करते हैं स्काई डाइविंग। स्काई डाइविंग क्या होता है? तो इसमें ये वर्ड्स दे रखे हैं, इनको हमें यूज करना है जो ब्रैकेट में दे रखे हैं सारे। तो पढ़ लेते हैं हम।
In sky diving sportsman jump from a moving aeroplane in the sky with the help of a parachute. कह रहा है कि स्काई डाइविंग में जो स्काई डाइविंग करने वाले मैन होते हैं, आदमी होते हैं, वो आसमान में उड़ते विमान से, एरोप्लेन से नीचे कूदते हैं पैरासूट की सहायता से। पैरासूट पहन के नीचे कूदते हैं वो। दे यूज, और वो क्या क्या यूज करते हैं, helmet, harness and other protective gears. तो वो हेलमेट पहनते हैं और सुरक्षा के लिए जरूरी उपकरण होते हैं वो पहनते हैं। It is dangerous and exciting activity, बहुत ही खतरनाक होती है परंतु कैसी रोमांचक एक्टिविटी होती है, इसलिए लोग इसको करते हैं। खतरा बहुत होता है। आगे है हैंग ग्लाइडिंग। हैंग ग्लाइडिंग के ऊपर दो चार लाइनें लिखनी है। ये हमारे वर्ड्स जो यहाँ पे दे रखे हैं इनको यूज करना है। Sportsman go up into the air with the help of a hang glider. एक हैंग ग्लाइडर की सहायता से यहाँ पे स्पोर्ट्समैन यानी कि जो इसको करने वाला है, एक्टिविटी करने वाला है, वो आदमी ऊपर जाता है हवा में। ये हैंग ग्लाइडर और हेलमेट दोनों चीजें पहनता है। Then they fly in the air like a bird and enjoy. तो वो फिर वहां पे जाके एक पक्षी की तरह उड़ता है और एंजॉय, आनंद लेता है। देखो ये उड़ने लग रही है, ऊपर लग रही ना छतरी सी, हाँ ये तो ये हमारा क्या है ये बताओ, ग्लाइडर, हैंग ग्लाइडर है और इसके लटका हुआ है और ये उड़ रहा है क्योंकि हवा में ये ऊपर उड़ेगा और ये इसके नीचे लटकता है। ठीक है बेटा। अब आगे बेटा ये है write a short paragraph on your favourite game. कोई भी गेम जो तुम्हारा फेवरेट है उस पे तुम वर्ड्स लिख सकते हो। मैं पहले लिखवा भी चुकी हूँ, क्रिकेट पे भी मैंने लिखवा दिया है और एक बार खो खो पे भी लिखवा दिया है। ठीक है, तो वहां से देख के ना और इसको भी तुम लिख लेना। इसी के साथ बेटा ये लेसन हमारा कंप्लीट हो जाता है। अगली वीडियो हम करेंगे अपने अगले लेसन के साथ। ठीक है, थैंक यू।